सभी का स्वागत है। सभी विद्यार्थियों से निवेदन है कि आप जब मेरा video देखते हैं तो उसके साथ साथ मेरे साथ साथ पुनरावृत्ति भी करते चलिए, क्योंकि अगर आप दोबारा अपने से नहीं बनाइएगा तो समझ में नहीं आएगा। मैंने बहुत सारे video डाले, डाला। आज वर्ग अष्टम JHARKHAND BOARD पाठ चार GHATANK AUR GHAT का प्रश्नावली चार दशमलव दो बताने जा रहा हूँ। प्रश्नावली दो चार दशमलव दो में पहला प्रश्न है, निम्न संख्याओं के मानक रूप में व्यक्त कीजिए। इस तरह से बोर्ड पे भी हम लिख के रखे हैं, निम्न संख्याओं का मानक रूप में व्यक्त कीजिए। पहला है जीरो दशमलव जीरो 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 सात तीन पाँच। मानक रूप आप हम लोग पढ़े थे, अगर मान लीजिए दो सौ पैंतीस है तो इसका मानक रूप हम लोग क्या करते थे, दो गुण दो दशमलव तीन पाँच गुना दस के घात दो, दो घर यहाँ दशमलव बैठाते थे दो। अगर इसी का जस्ट उल्टा अगर दशमलव में दिया हुआ है तो वहाँ ऋणात्मक हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? तो अगर ऐसा देखिए जीरो दशमलव चार है तो इसको का अर्थ हुआ कि ये चार बटे दस हुआ। चार बटे दस कहने का अर्थ हुआ चार गुना दस के घात माइनस एक। अगर दशमलव एक स्थान पर था तो एक ठो हुआ, दो स्तर रहता तो यहाँ घात दो हो जाता। इस तरह से यहाँ पे हम लोग इसको लिखेंगे। तो ये देख रहे हैं मानक रूप लिखने के लिए हम लोग कहाँ तक चलेंगे, यहाँ से ये दशमलव यहाँ से चलेगा यहाँ तक लाना होगा मानक रूप में। तो क्या घर हम लोग चले, एक दो तीन चार पाँच घर, इसलिए इसका मानक रूप हो जाएगा सात दशमलव तीन पाँच गुना दस के घात माइनस पाँच। इसका मानक रूप हो जाएगा। क्यों, क्यों दस के घात माइनस पाँच हुआ? क्योंकि अगर हम इसको यहाँ से दशमलव अगर यहाँ लाते हैं तो एक दो तीन चार पाँच, यानी कि इतना से इसको हमको भाग देना पड़ा। इसीलिए ये जब ये दस के घात पाँच से भाग दिए तो जब घात भाग में है तो वो ऋणात्मक हो जाएगा। तो इस तरह से तो इसमें इसका भी देखिए, इसको हम लोग यहाँ से यहाँ लाएंगे मानक रूप के लिए, तो ये हो जाएगा एक दशमलव पाँच गुना दस के घात माइनस क्या घर हम लोग चले तो क्या स्थान छोड़े, क्या अंक पार किए, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, यानी माइनस सात होगा। अब देखिए ये दोनों संख्या, ये तो था दशमलव वाला संख्या, ये है धनात्मक में दशमलव नहीं है इसमें, तो दशमलव हम लोग इसमें था कि बाईं से दाईं ओर जा रहे थे तो ऋणात्मक था, और इसमें दाईं से बाईं ओर जा रहे हैं तो धनात्मक होगा। तो हम लोग यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ घर चलेंगे, तो इसलिए आठ अंक के बाद दशमलव बैठाए तो हम लोग क्या लिखेंगे, दस के घात आठ धनात्मक लिखेंगे, क्योंकि हम लोग यहाँ से यहाँ आए तो क्या किए, उतना से ऊपर भागा, नीचे मैंने भाग भी दिए और गुना भी किए, इसलिए उस तरह से होगा। इसमें भी आप उसी तरह चलिएगा तो यहाँ हो जाएगा सात दशमलव एक दो, और कितना अंक इधर चले तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, इसलिए दस के घात नौ लिखेंगे। इस तरह से मानक रूप में व्यक्त करेंगे। दूसरा प्रश्न है, निम्न संख्याओं को समान रूप में व्यक्त कीजिए। अब अभी बोल रहा था कि संख्याओं को सामान्य रूप से मानक रूप में व्यक्त करने, अब मानक रूप से कह रहा है समान रूप में व्यक्त करने। तो पहला है इसमें तीन दशमलव जीरो छः पाँच, तो हम लोग लिखेंगे तीन जीरो छः पाँच, और क्या देख रहे हैं माइनस पाँच है, माइनस पाँच है कहने का अर्थ है पाँच दस दशमलव, यानी कि इसको यहाँ पे थे, अब ये इतना से भाग दिए, यानी कि ये क्या हो जाएगा पाँच शून्य, ये स्थान जो है दशमलव का स्थान पाँच घर आगे बढ़ेगा, तो पाँच घर जब आगे बढ़ेगा तो अभी मेरे पास एक घर है, चार अंक और हमको क्या करना होगा शून्य, चार गो शून्य बैठाना होगा, तब हम लोग पाँच अंक पार यहाँ पहुँचेंगे। ये इस तरह से लिखाएगा। फिर से समझिए, ये दस के घात पाँच का अर्थ हुआ दस के घात पाँच भागा में, और भागा में जब है तो हम यानी भाग दे रहे हैं, यानी कि ये दशमलव जो यहाँ पे था ये कितने घर बाईं ओर बढ़ेगा तो पाँच घर बढ़ेगा, तो एक ही अंक हमारे पास है, चार अंक और चाहिए तो चार अंक नहीं है हमारे पास तो हम शून्य ले लेंगे और इस तरह से यहाँ पे बैठाएंगे। उसी तरह से दूसरा में है तीन दशमलव छः गुना दस के घात तीन, यहाँ घात प्लस में है, धनात्मक है, यानी कि उतना जीरो से गुना करेंगे, यानी तीन दशमलव छः गुना इतना, यानी कि इसको तीन छः तीन शून्य देंगे, एक स्थान यहाँ बैठाएंगे, यानी ये हो जाएगा तीन छः डबल जीरो छत्तीस सौ, इस तरह से। फिर तीसरा में एक दशमलव चार एक आठ चार घर है, तो तीन घर तो यहाँ जीरो हो जाएगा, एक और, यानी कि एक चार एक आठ और उसके बाद एक दो तीन चार, और दशमलव का अंक तीन के यहाँ तीन था, तीन घर बाद एक दो तीन घर यहाँ पर बैठ जाएगा, तो ये दशमलव हो जाएगा एक चार एक आठ जीरो। उसके बाद है ये माइनस, फिर ऋणात्मक है, फिर यहाँ बाईं ओर जाने वाली बात हो जाएगी, तो इसको लिखेंगे एक दशमलव दो छः पाँच बटे दस के घात चार, यानी कि चार अंक इधर बाईं ओर जाना है, यहाँ एक ही अंक है तो तीन अंक और हम जीरो बैठाएंगे, तो एक दो तीन एक चार दो छः पाँच, इस तरह से लिखेंगे।
प्रश्नावली दो चार दशमलव दो का प्रश्न संख्या दो का पाँच दिया है, दो दशमलव नौ गुना दस के घात दस। इसको अब मानक रूप में लिखना है, यानी दो के घात नौ गुना दस के घात दस, यानी एक यहाँ भागा है, यानी कि ये हो जाएगा उनतीस बटे दस गुना दस के घात दस, यानी कि उनतीस और ये एक ठो कट जाएगा तो ये हो जाएगा दस के घात दस माइनस एक, यानी उनतीस गुना दस के घात नौ, यानी उनतीस और नौ को जीरो बैठा दीजिए इसमें। इस तरह से क्या करेंगे, पहले तो हम लोग ये लिख लेंगे इस तरह से जो प्रश्न था, फिर ये दशमलव को हटाएंगे भाग में, फिर ये घात को घटा देंगे और उसके बाद जो है सामान लिख देंगे। दो नंबर का छठा सवाल है, तीन दशमलव छः पाँच, तीन दशमलव पाँच छः चार एक दो दस के घात पाँच, यानी तीन पाँच छः चार एक दो, और कितने घर से गुना करेंगे, पाँच जीरो बैठाएंगे तो एक दो तीन चार पाँच गुना कर रहे हैं यानी पाँच बैठाएंगे। और यहाँ दशमलव कितने अंक के बाद है तो एक दो तीन चार पाँच, तो यहाँ एक दो तीन चार पाँच अंक के बाद बैठाएंगे, तो इसका उत्तर होगा तीन पाँच छः चार एक दो। इस तरह से प्रश्न संख्या दो समाप्त हुआ। प्रश्न संख्या तीन जो है हम बोर्ड पे लिखे हुए हैं, आपका अपने पुस्तक में भी देख सकते हैं कि इसको मानक रूप में व्यक्त करने कह रहा है। कह रहा है निम्न में से प्रत्येक को मानक रूप में व्यक्त कीजिए। एक प्रोटीन का द्रव्यमान ग्राम में है, यहाँ गिनिएगा तो शून्य की संख्या एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस ठो है, यानी कि एक, अगर इसको हम लोग लिखते हैं एक छः सात तीन बटे दस के घात सत्ताईस, तो हम लोग को इसको मानक रूप में करना है तो यहाँ दशमलव बैठाएंगे तो एक दो तीन, तीन तो शून्य चला गया, तो बच गया कितना, एक दशमलव छः सात तीन बटे दस के घात चौबीस, यानी एक दशमलव छः सात तीन गुना दस के घात माइनस चौबीस, ये मानक रूप हुआ। दूसरा प्रश्न है, हीलियम का एक परमाणु का व्यास, व्यास हीलियम का जो है जीरो दशमलव दो दो चार दो छः सात बाईस सेंटीमीटर है। तो आप क्या देख रहे हैं कि ये मानक रूप जब करेंगे तो ये दशमलव यहाँ आ जाएगा, जो दशमलव यहाँ है वो उठ के यहाँ पर लाएंगे तो ये दो दशमलव दो, और कितने घर हम इधर चल रहे हैं तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, घर बोलिए अंक बोलिए, हम घर इस आपको सिर्फ समझाने के लिए बोल रहे हैं, घर नहीं चल रहे हैं हम लोग, अंक चल रहे हैं। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ अंक इधर चल रहे हैं, यानी दस के घात माइनस आठ सेंटीमीटर व्यास ये होगा। इस तरह से मानक रूप होगा दो नंबर का।
तीसरा में कह रहा है कि मानव शरीर में विभिन्न आकारों और मापों वाले लगभग सैंतीस ट्रिलियन सेल है। सैंतीस ट्रिलियन कहने का है, सैंतीस ट्रिलियन में लिखना है तो सैंतीस ट्रिलियन हुआ। ट्रिलियन के यानी इकाई दहाई सैकड़ा, फिर हजार, दस हज़ार, सौ हज़ार, उसके बाद मिलियन हुआ, फिर बिलियन का तीन हुआ, तब ट्रिलियन हुआ। तो इतना, तो इसको हम लोग लिखेंगे तो यहाँ पे दशमलव देंगे तीन दशमलव सात गुने दस के घात कितना, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, दस के घात तेरह, इतना ट्रिलियन सेल होगा। ये आपका था सी नंबर। ये बी नंबर का सवाल हम बताएं। डी कह रहा है कि पैंसठ किलोमीटर को मीटर में व्यक्त कीजिए। डी को पैंसठ किलोमीटर को मीटर में बदलने के लिए एक हज़ार से गुना कर दीजिए तो ये हो जाएगा पैंसठ हज़ार मीटर। इसको जब आप बदलिएगा मानक रूप में दशमलव यहाँ होगा छः दशमलव पाँच, तो एक दो तीन चार घर इधर आए हम लोग, चार अंक हुए तो तीन दस के घात चार मीटर इस तरह से लिखेंगे। ई में है एक इंच लगभग, ई का सवाल है देख लीजिए, एक इंच लगभग जीरो दशमलव जीरो दो पाँच चार तीन मीटर होता है। इसको मानक रूप में लिखना है, यानी कि आपका सवाल है ये, ई यहाँ लिखिए, देख रहे हैं जीरो दशमलव जीरो दो पाँच चार तीन मीटर। तो हम लोग क्या देख रहे हैं, मानक रूप में करते हैं तो यहाँ पे आएंगे हम लोग, ये सिर्फ दो अंक ही इधर जाएंगे तो दो दशमलव पाँच चार तीन गुना दस के घात माइनस दो मीटर इसको लिखेंगे। इसके बाद आपका जो सवाल है प्लूटो सूर्य से कितना दिया हुआ है देख लीजिए, ये हजार लाख करोड़ अरब, पाँच अरब इक्यानवे हजार, पाँच करोड़ इक्यानवे पाँच अरब इक्यानवे लाख तीस, इक्यानवे करोड़ तीस लाख हजार किलो मीटर दिया हुआ। इसका मानक रूप में जब लिखेंगे तो इसका मानक रूप जो होगा ये हम लोग पाँच दशमलव नौ एक तीन और गुना दस कितना, तो यहाँ जब दे रहे हैं तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, यानी कि दस के घात नौ मीटर या किलोमीटर, क्या है मीटर है। तो इस तरह से प्रश्न संख्या एफ तक हम लोग तीन नंबर बनाए। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो अगला video में हम बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते रहने के लिए मेरा नेक्स्ट video देखिए। सभी प्रश्न का आप हम शुरू में video शुरू में ही आपको बोले कि आप इसका पुनरावृत्ति कीजिए, अभ्यास अपने से करते रहिए, तब जाके आप अच्छे से बना पाइएगा। जहाँ समझ में नहीं आता है मेरे video को पॉज करके उसको रोक के फिर समझिए और घर में बनाइए। सिर्फ देख लेने से नहीं सीखिएगा, बनाना होगा ही, बिना बनाए कोई उपाय नहीं है। देख के सीखा नहीं जा सकता है, आपको सवाल हल करना होगा। इसलिए सभी छात्रों से अनुरोध है छात्र छात्राओं से अनुरोध है कि आप मेरे video को देखिए और प्रश्न को बनाइए। मेरा video देखने के लिए धन्यवाद।